हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम HCF और LCM निकालना सीखेंगे और देखेंगे कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। सबसे पहले हम देखते हैं कि LCM की फुल फॉर्म क्या होती है। तो LCM होता है हमारा लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। तो इसको अच्छी तरीके से समझेंगे, पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं। तो हमारा जो LCM हमें फाइंड करना है, तो यहाँ पर 12 और 18 का हमें LCM निकालने के लिए बोला गया है। तो इसको किस तरीके से निकालेंगे सबसे पहले ये देखते हैं। तो इसको हम इस फॉर्म में लिख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है 12 और 18, ठीक है। अब हम उस नंबर से हम इसको डिवाइड करेंगे जो दोनों से हो रहे हैं। तो दो से हम दोनों को डिवाइड कर सकते हैं, तो दो से करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा कितना, छः हो जाएगा और ये हो जाएगा नौ। अब यहाँ पर दो से दोबारा करेंगे तो ये हमारा छः हो रहा है, नौ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा तीन आ जाएगा, और नौ नहीं हो रहा है दो से, तो नौ का नौ लिख देंगे। अब तीन और नौ, अब यहाँ दो से तो हो नहीं रहा, तो अब तीन से करेंगे इसे डिवाइड, तो तीन से करा तो ये हमारा एक हो जाएगा और ये तीन आ जाएगा। अब यहाँ पर दोबारा तीन से करेंगे तो हमारा ये तो वन है ही और ये भी वन आ गया। हमें तब तक करना है जब तक लास्ट में हमारे पास वन ना आ जाए, ठीक है। तो हमारे पास जो LCM होगा बारह का और अठारह का, वो क्या होगा, तो LCM हम निकाल रहे थे बारह का और अठारह का। तो हमारे पास जो नंबर है वो कौन कौन से हैं, दो है, दो, फिर दो और फिर तीन और फिर तीन। तो इन चारों को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, two into two into three into three, ठीक है। तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो कितना आएगा, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस। तो हमारे पास जो आंसर आया वो कितना है, छत्तीस आया है। मतलब कि LCM जो होगा बारह और अठारह का, LCM है बारह और अठारह का, वो कितना आ रहा है, छत्तीस आ रहा है। तो छत्तीस वो नंबर है जो बारह के टेबल में भी आता है और अठारह के टेबल में भी आता है। अब हमारे पास जो LCM है उसमें क्या बोला गया था, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। तो छत्तीस वो मल्टीपल है इनका जो कि दोनों के टेबल में आता है और सबसे छोटा है, लोएस्ट है, ठीक है। तो हमारा छत्तीस क्या हो जाएगा, LCM हो जाएगा किसका, बारह और अठारह का। तो एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, यहाँ पर हमें LCM निकालना है सोलह, चौबीस और छत्तीस का, ठीक है। तो इसको भी हम बिल्कुल सेम ही करेंगे। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं पहले इसको। तो हमें LCM निकालना है किसका, सोलह, चौबीस और छत्तीस, ठीक है। तो सबसे पहले हम दो से स्टार्ट करते हैं। दो से अगर हम सोलह को डिवाइड करेंगे तो आठ आएगा, चौबीस से करेंगे तो बारह आएगा और छत्तीस से करेंगे तो अठारह आएगा, ठीक है। दोबारा दो से, तो यहाँ पर आठ को करेंगे दो से डिवाइड तो चार बचेगा, बारह से करेंगे तो छः और दो को नौ, अठारह से करेंगे तो नौ आ जाएगा। अब दोबारा दो से करते हैं, अब देख दो से करेंगे, ये चार है तो यहाँ पर दो बचा, छः है तो तीन आ जाएगा। अब नौ नहीं आ रहा दो के टेबल में तो नौ का हम नौ ही लिखेंगे यहाँ पर। अब दोबारा एक और दो से करते हैं तो यहाँ पर दो से किया तो ये एक हो जाएगा और ये तीन नहीं आता तो तीन का तीन, नौ भी नहीं आता तो नौ का नौ। अब दो से तो नहीं होगा तो अब तीन से देखेंगे, तीन से करेंगे तो ये हमारा वन आ जाएगा और ये कितना हो जाएगा, वन आ गया और तीन को नौ से करा तो तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक और बार हमें तीन से करना पड़ेगा तो एक एक और ये एक, हमें तब तक करना है जब तक लास्ट में हमारे पास वन वन ना आ जाए, ठीक है। तो हमारे पास ये नंबर आ गए, तो LCM जो होगा इन तीनों नंबर का वो क्या होगा, इन नंबर का मल्टीपल। तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, two into two into two into two three into three. तो इसको गुना कर लेते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस। अब अड़तालीस गुना तीन, तो तीन से गुना करेंगे तीन अट्ठे चौबीस, बारह और दो चौदह। तो इसका जो LCM आएगा वो कितना आ रहा है, वन फोर्टी फोर। तो वन फोर्टी फोर वो नंबर है जो कि सोलह के टेबल में भी आता है, चौबीस के टेबल में भी आता है और छत्तीस के टेबल में भी आता है, ठीक है। तो ये इसका LCM हो जाएगा। अब देखते हैं HCF कैसे निकालते हैं। तो HCF जो होता है उसको हम बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। तो हमें HCF निकालना है यहाँ पर बारह का और अठारह का। तो इसको कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हम बारह के फैक्टर निकाल लेते हैं कौन कौन से हैं। तो बारह के अगर मैं प्राइम फैक्टर निकालूं तो बारह के आएंगे हमारे पास, इसको हमने दो से किया तो छः आ गया, फिर दो से किया तो ये तीन हो जाएगा और तीन से किया तो एक आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से मैं अठारह के प्राइम फैक्टर निकाल लेता हूँ। तो अठारह को दो से किया तो नौ, फिर तीन से किया तो तीन और तीन से किया तो एक, ठीक है। तो बारह के जो हैं प्राइम फैक्टर हमारे पास आ रहे हैं two into two into three आ रहा है, ठीक है। ऐसी अठारह के two into three into three आ रहा है। अब हमें करना क्या है, इसमें से कॉमन नंबर देखना है कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर एक दो भी कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो जो HCF होगा वो क्या होगा, जो भी कॉमन नंबर आएंगे उसको लिख लेते हैं। टू आ गया, इसके अलावा एक थ्री भी कॉमन है, ठीक है। तो इंटू थ्री, तो टू इंटू थ्री कितना हो गया, सिक्स हो गया। तो सिक्स जो है वो बारह और अठारह का क्या होगा, HCF होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, ठीक है। अब इसको एक और तरीके से समझते हैं, जैसे बारह है, ठीक है, बारह के कौन कौन से फैक्टर हो सकते हैं, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, छः हो सकता है और बारह हो सकता है, ठीक है। बारह की ये फैक्टर हो गए।
ऐसे ही अठारह के मैं फैक्टर लिखूँ तो एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन, चार नहीं हो सकता, पाँच नहीं हो सकता, छः हो सकता है और नौ हो सकता है और ये अठारह हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या बोला है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है, तो यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर आ जाएगा सिक्स जो है वो दोनों में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। तो हमारा HCF क्या हो गया, बारह और अठारह का छः हो जाएगा, ठीक है। हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं और इस तरीके से निकाल सकते हैं। अब देखते हैं एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर HCF हमें निकालना है बारह, सोलह और चौबीस का, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके प्राइम फैक्टर निकाल लेते हैं। बारह के अगर मैं निकालूँ तो क्या क्या आ जाएंगे, दो से किया छः, फिर दो से किया तीन और फिर तीन से किया तो एक। इसी तरीके से सोलह के निकालते हैं, सिक्सटीन के टू से किया तो एट आ गया, फिर टू से किया फोर, टू से किया टू और ये टू से किया तो वन। ऐसी चौबीस के प्राइम फैक्टर निकाल लेते हैं, तो दो से किया तो बारह, फिर दो से किया तो छः, फिर दो से किया तीन और तीन से किया एक, ठीक है। हमारे पास जो बारह है इसके आ रहे हैं two into two into three, सोलह जो है इसका क्या आ रहा है two into two into two into two और चौबीस जो है two into two into two into three. तो हमें निकालना है H C F, highest common factor. तो देखते हैं इनमें कौन कौन से नंबर है जो कॉमन है। तो इसमें भी दो आ रहा है, इसमें भी दो है और इसमें भी दो आ रहा है, ठीक है। तो HCF के लिए हमारे पास एक तो टू कॉमन आ रहा है, इसके अलावा एक और टू कॉमन आ रहा है तीनों में, ठीक है। तो इंटू टू, इसके अलावा कुछ और कॉमन नहीं आ रहा जो तीनों में हो, तो हमारा जो HCF होगा वो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। तो बारह, सोलह और चौबीस का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा वो क्या होगा, चार होगा, ठीक है। तो इसको एक और तरीके से समझते हैं। अब बारह जो है इसके कौन कौन से फैक्टर हो सकते हैं, एक तो एक होता है, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, छः होगा और बारह होगा। ऐसी सोलह के एक, दो, चार, उसके बाद आठ हो गया, उसके बाद क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। ऐसे ही चौबीस के एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, बारह और चौबीस, ठीक है, बारह और चौबीस हो गया। अब कॉमन क्या आ रहा है इसमें, कॉमन जो है इसमें भी चार आ रहा है, इसमें भी चार आ रहा है, इसमें भी चार आ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा वो क्या होगा, चार होगा। तो इस तरीके से हम HCF और LCM निकाल सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.